मैं हूं इस्लामुद्दीन खान, आप देख रहे हैं prahar times. N C P आने वाले चुनाव को लेकर अब अपनी कमर कस रही है। बीजेपी और शिवसेना को मात देने के लिए मैदान में उतर गई है। एनसीपी की तरफ से thane गडकरी रंगायतन चौक में parivartan yatra का आयोजन किया गया। इस मौके पर छगन भुजबल, जयंत पाटिल, ajit pawar, आमदार जितेंद्र आव्हाड, आनंद परांजपे मौजूद थे। इस कार्यक्रम में बीजेपी पर जमकर हमला किया गया। छगन भुजबल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला करते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी के उम्र के बराबर पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ गए हैं, लेकिन मोदी चाय बेचते बेचते अब देश को बेचने में लगे हैं। इस दौरान आमदार जितेंद्र आव्हाड ने कहा, मोदी सरकार संस्थाओं पर अपना कब्जा जमाकर संविधान का गला घोटने में लगी है, जिसका जीता जागता उदाहरण राफेल मामले में जांच से इनकार करने के साथ साथ सी बी आई के वर्मा मामले में कोर्ट के निर्णय आने के बाद हस्तक्षेप कर उन्हें पद से हटा दिया गया। वहीं इस सभा में बीजेपी के साथ साथ शिवसेना पर भी निशाना साधा गया। पिछले चार साल से शिवसेना बीजेपी के बराबरी की हिस्सेदारी में है, जो बीजेपी का साथ दे रही है। इनके खाने के दांत अलग हैं और दिखाने के दांत अलग हैं। तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.